मुझे नहीं लगता कि आप में से कई सारे लोगों ने अभी तक ये एकदम super soft, tasty and healthy सी गुजराती इदड़ा की रेसिपी अभी तक ट्राई करी होगी। और अगर आप इसे पहली बार देख रहे हो तो बस वीडियो को लास्ट तक देखते जाइएगा और इसे एक बार ज़रूर बनाएगा। इसे बनाने के लिए यहाँ पर लेंगे तीन कप चावल, इसके अंदर एक कप यहाँ पर डाली है उड़द दाल, साथ ही में थोड़े से मेथी दाना डालेंगे और दो से तीन बार इसको पानी डाल के हाथों की मदद से अच्छे से मसलते हुए इसको धो लीजिए। इसके बाद में लास्ट में यहाँ पर पानी डाल के करीबन चार से पाँच घंटे के लिए इसको सोख होने के लिए साइड में रखेंगे और चार से पाँच घंटे बाद जैसे ही हमारे दाल और चावल भीग के तैयार हो जाएँगे, यहाँ पर इसको हमें पीस लेना है। बट उससे पहले यहाँ पर एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट यूज़ करेंगे जो कि है पोहा, जिससे कि हमारे ये जो इदड़ा है वो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट बनेंगे। इसके लिए यहाँ पर पोहा लेकर इसको पहले एक बार पानी से धो लीजिए, फिर इसमें थोड़ा पानी डाल के साइड में रखेंगे। फिर यहाँ पर मिक्सर जार लेकर इसमें दाल और चावल डालेंगे और यहाँ पर डालना है थोड़ा सा दही। यहाँ पर मेरे पास आधा कप दही था और दो बैचेस में मैंने इसको डाल के पीसा है। इसके बाद इसमें पोहा डाल के अच्छे से पीस लीजिए और याद रखें इसको पूरा का पूरा सॉफ्ट हमें नहीं करना है, थोड़ा सा दरदरा हो तो भी चलेगा। इसके बाद यहाँ पर डालेंगे थोड़ा सा सॉल्ट और करीबन सात से आठ मिनट लगाते हुए इसको अच्छे से फेंट लेंगे, जिससे कि हमारी जो फर्मेंटेशन की प्रोसेस है वो काफ़ी अच्छी हो जाएगी। इसके बाद इसको ढक्कन लगा के करीबन सात से आठ घंटे के लिए अच्छे से गर्म जगह पे रख लीजिए। और लास्ट में आप देख सकते हो कि हमारे ये जो बैटर है वो काफ़ी अच्छी तरीके से फर्मेंट होके तैयार हो चुका है। सो कई सारे लोगों को लग रहा होगा कि ये इडली के बैटर जैसा है, तो अगर आप चाहे तो आप इडली के बैटर से भी ये वाली रेसिपी ट्राई कर सकते हो। इसके बाद क्या करेंगे, थोड़ा सा बैटर को साइड में लेंगे, इसके अंदर डालना है सॉल्ट, ऊपर से डालेंगे थोड़ी सी हींग, साथ ही में यहाँ पर मैं डाल रही हूँ अदरक, मिर्ची और थोड़ी सी धनिया की पेस्ट। इसके साथ ही थोड़ा पानी डाल के इसको एक मीडियम कंसिस्टेंसी वाला बैटर बना लीजिए। लास्ट में इसमें डालेंगे थोड़ा सा ऑयल और बेकिंग सोडा, अच्छे से मिक्स करेंगे और यहाँ पर ये जो ढोकला बनाने वाली प्लेट है वो लेंगे, इसको ऑयल डाल के अच्छे से ग्रीस कर लीजिए और हमने ये जो बैटर बनाया था इसको धीरे धीरे करके इसमें डालेंगे और पूरा नहीं भरना है, इसको आधा करीबन भरेंगे और इसको अच्छे से टैप टैप कर लेंगे, जिससे कि इसके जो एयर बबल्स है वो निकल जाएंगे। और ऊपर से यहाँ पर स्प्रिंकल करेंगे थोड़ा सा काली मिर्ची का पाउडर और यहाँ पर मैंने थोड़े से तिल भी डाल दिए थे। इसके बाद इसको डालेंगे स्टीमर में और करीबन 10 से 12 मिनट तक ढक्कन लगा के स्टीम होने दीजिए। बाद में यहाँ पर टूथपिक या तो चाकू की मदद से चेक करेंगे कि हमारे ये जो इदड़ा है वो पके हैं या नहीं, और जैसे ये अच्छे से स्टीम हो जाए इसके बाद इसे रखेंगे साइड में। ऊपर से यहाँ पर डालेंगे ऑयल, इसको स्प्रेड कर लीजिए। फिर चाकू की मदद से कुछ इस प्रकार से इसको छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेना है। ऊपर से डालेंगे खूब सारा कटा हुआ हरा धनिया और देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से हमने बना लिए सुपर सॉफ्ट एंड टेस्टी वाले गुजराती सुरती इदड़ा की रेसिपी। तो अगर आपने अभी तक इसे ट्राई नहीं किया है तो पक्का ज़रूर ट्राई कीजिएगा और चैनल पे नए हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना तो बनता है। तो मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक एंजॉय।